आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें गिवन इक्वेशंस को देखकर बताना है कि इनमें से कौन सी करेक्ट इक्वेशन है। तो एच बी जो यहाँ हम हर इक्वेशन में देख रहे हैं, ये हम शॉर्ट फॉर्म यूज़ करते हैं हीमोग्लोबिन के लिए, जो कि कई एनिमल्स की बॉडी में पाया जाने वाला सबसे इम्पॉर्टेंट रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है। रेस्पिरेटरी पिगमेंट हम इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि हायर एनिमल्स में हम देखते हैं एक चीज़ कि बॉडी के दो ऑर्गन सिस्टम्स यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम यानी ब्लड वैस्कुलर सिस्टम आपस में क्लोजली इंटीग्रेटेड होते हैं और इनके फ़ंक्शंस एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम का मेन काम क्या होता है कि ये गैशियस एक्सचेंज करवाता है। गैशियस एक्सचेंज मतलब कि जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी के टिश्यूज़ में इकट्ठा हो रहा है, उसको बाहर की तरफ़ एलिमिनेट करवाना और एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को हमारे ब्लड में लाना। लेकिन हमारे ब्लड में एक बार जो ये ऑक्सीजन आ गया तो सर्कुलेटरी सिस्टम इसकी डिस्ट्रीब्यूशन करवाता है। यानी हमारे बॉडी टिश्यूज़ को ये तो हमें मालूम ही है कि हर समय ऑक्सीजन की ज़रूरत रहती है तो बॉडी सेल्स तक इस ऑक्सीजन को पहुंचाना हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम का काम हो जाता है। अब ये कैसे पहुंचाता है? हीमोग्लोबिन की हेल्प से। इसीलिए हम इसको रेस्पिरेटरी पिगमेंट कहते हैं, क्योंकि हीमोग्लोबिन हम देखते हैं कि ऑक्सीजन के साथ जुड़ने के लिए अफिनिटी रखता है, या हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन के साथ ये रिवर्सिबली बाइंड कर जाता है। ऐसा कैसे पॉसिबल होता है? क्योंकि हीमोग्लोबिन का अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो ये एक आयरन कंटेनिंग पिगमेंट होता है, या आयरन कंटेनिंग प्रोटीन हम इसको कह सकते हैं। और इसी वजह से ये रेड कलर का नज़र आता है और रेड ब्लड सेल्स में ये कंटेन्ड होता है, इसीलिए वो भी लाल रंग के होते हैं। अब इसी आयरन के साथ, क्योंकि इसमें आयरन प्रेजेंट है तो इसी आयरन के साथ ऑक्सीजन रिवर्सिबली बाइंड कर सकता है। इस आयरन को ये Fe2+ के फॉर्म में प्रेजेंट होता है। आयरन इससे बाइंड करके Fe3+ में ऑक्सीडाइज कर देता है और इस तरह से रिवर्सिबली बाइंड करता है। फिर बॉडी सेल्स के पास हीमोग्लोबिन जब इस ऑक्सीजन को पहुँचा देता है इसके साथ बाइंड करके तो अलग हो जाता है और बॉडी सेल्स को एंटर कर जाता है। तो ये हमने मैकेनिज्म देख लिया। अब इक्वेशन कौन सी सही होगी? पहली इक्वेशन में तो हमें पोटेशियम आयंस दे रखे हैं, potassium ions, H plus ions, तो इनका यहाँ पे हमारा मतलब नहीं है, हम ऑक्सीजन की ट्रांसपोर्टेशन देख रहे हैं। हीमोग्लोबिन के साथ पोटेशियम बाइंड नहीं करेगा। फिर दूसरे में हमें दिया हुआ है कि हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन बाइंड कर गया, तो हमें यहाँ पर हीमोग्लोबिन के साथ HO2 मिल रहा है और देख हम रहे हैं कि ये एसोसिएशन टिश्यूज में होती है और डिसोसिएशन लंग्स में होती है। तो ये उल्टा यहाँ पर हमें दे दिया है क्योंकि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की एसोसिएशन यानी बाइंड वो करेंगे कहाँ पर? लंग्स में वो एसोसिएट करेंगे एक दूसरे से, जहाँ पर गैशियस एक्सचेंज हो रहा है। तो एटमॉस्फेरिक एयर का जो ऑक्सीजन है, वो हमारे हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करेगा लंग्स में एसोसिएशन होगी लंग्स में, और टिश्यूज के पास जाकर, हमारे बॉडी सेल्स के पास जाकर डिसोसिएट करके बॉडी सेल्स में घुस जाएगा। तो ये भी गलत दे दिया है हमें यहाँ पर। फिर अगेन थर्ड वाले में हमें सोडियम आयन दिया हुआ है Na plus और बाइकार्बोनेट दिया हुआ है तो इसके साथ भी हम कंसर्न नहीं है, हीमोग्लोबिन का तो इसमें नाम भी नहीं है। यहाँ पर हम ऑप्शन डी सही आंसर मार्क कर देंगे, क्योंकि हम देख रहे हैं कि HbO2 यहाँ पे बना हुआ है HbO2 represent कर रहा है ऑक्सी हीमोग्लोबिन को। जब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाता है तो उसको हम ऑक्सी हीमोग्लोबिन का नाम देते हैं। ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन हमने देखा कि दूसरी साइड पे जाके हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन दोबारा अलग हो गए, तो यही दिखाना चाह रहे हैं कि ये रिवर्सिबली बाइंड करता है, यानी एक बार बाइंड करे तो फिर ये कभी भी अलग हो सकते हैं। और ये सही दिया है कि ये लंग्स में इनकी एसोसिएशन होती है ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की, और फिर टिश्यूज में जाके जिन टिश्यूज को ऑक्सीजन की जरूरत है वहां पर डिसोसिएट करके ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन उन्हें दे देता है। तो ये हमारी सही इक्वेशन हो गई, हीमोग्लोबिन किस तरह से सर्कुलेटरी सिस्टम के थ्रू ऑक्सीजन की डिस्ट्रीब्यूशन करता है उसके बारे में। क्योंकि बाकी सब में हम देखें यहाँ पर एरिथ्रोसाइट में बाइकार्बोनेट और ये सोडियम आयंस का क्या काम है, ये बिल्कुल इरेलीवेंट हो जाएगा। बी ऑप्शन थोड़ा हमारा सही था, लेकिन इसमें एसोसिएशन टिश्यूज में लिख दिया, डिसोसिएशन लंग्स में लिख दिया, इसीलिए गलत हो गया। और ए में भी हमें H plus ions, potassium ions ये सब दिए हुए थे, आरबीसी का इससे लेना देना नहीं होता, इसीलिए ऑप्शन डी सही कर देंगे हम।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।